नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हम जिस टॉपिक पर चर्चा करेंगे वह है पाश्चात्य काव्यशास्त्र के अंतर्गत जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत, और इसके साथ ही इसमें मैंने जॉन ड्राइडन के काव्य सिद्धांत दोनों को शामिल किया है। तो इस प्रकार आज का जो मेरा यह लेक्चर है इसमें दो प्रश्न शामिल हैं। पहला तो है जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत। इसके अंतर्गत हम उनके काव्य संबंधी सिद्धांत और नाटक संबंधी सिद्धांतों का अध्ययन करेंगे। और इसका एक भाग है जॉन ड्राइडन का काव्य सिद्धांत, जिसमें हम सिर्फ उन काव्य के संबंध में उनके उनकी जो विचारधारा है उसका अध्ययन करेंगे। तो इस प्रकार आज का यह जो लेक्चर है इसमें दो प्रश्न शामिल हैं। जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत, यदि यह प्रश्न परीक्षा में आता है जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत, तब आपको जॉन ड्राइडन का काव्य सिद्धांत और जॉन ड्राइडन के नाटक संबंधी विचारों को लिखना होगा। लेकिन यदि परीक्षा में केवल यह आता है कि जॉन ड्राइडन का काव्य सिद्धांत क्या है, तब केवल उनको तब केवल आपको काव्य संबंधी अवधारणा को लिखना है। जॉन ड्राइडन का समय काल है 1631 से 1700 ईस्वी। और जॉन ड्राइडन बहुमुखी प्रतिभा के धनी लेखक हैं, जिन्होंने साहित्य की विभिन्न विधाओं पर अपनी लेखनी चलाई है और प्रत्येक क्षेत्र में उन्होंने उल्लेखनीय कार्य किए हैं। वे एक महान कवि होने के साथ साथ एक नाटककार भी थे। वे महान गद्य लेखक भी थे और उन्हें आधुनिक गद्य शैली का संस्थापक माना जाता है। वे एक मौलिक और विवेकशील आलोचक भी हैं। मतलब जो मॉडर्न प्रोज है, मॉडर्न प्रोज का जो स्टाइल है, आधुनिक गद्य शैली का उन्हें जन्मदाता माना जाता है, संस्थापक माना जाता है। और वे एक बहुत ही मौलिक और विवेकशील आलोचक भी हैं, बहुत जीनियस आलोचक हैं, बहुत जीनियस क्रिटिक हैं। यहाँ तक कि डॉक्टर जॉनसन ने, जो स्वयं एक बहुत बड़े आलोचक हैं, उन्होंने कहा है, उन्हें अंग्रेजी आलोचना का जनक कहा और उनके बाद के आलोचक भी इस कथन से पूरी तरह से सहमत है। अब आप उनकी महानता का अंदाजा इसी से लगा सकते हैं कि डॉक्टर जॉनसन जो स्वयं एक बहुत बड़े आलोचक हैं, वे भी यह मानते हैं कि अंग्रेजी आलोचना के जनक कौन है, जॉन ड्राइडन है। और उनके बाद में जो आलोचक हुए हैं वे भी इस बात से पूरी तरह से सहमत थे। हालांकि आलोचना के क्षेत्र में उनका केवल एक ही ग्रंथ प्राप्त होता है और वह है ड्रामेटिक पोएसी पर उनका निबंध, जो इंग्लिश में जिसका नाम है एसे ऑन ड्रामेटिक पोएसी। यह एक ऐसी कृति है जो उनके आलोचनात्मक दृष्टिकोण का अनौपचारिक घोषणा पत्र है और इंग्लैंड में साहित्यिक आलोचना के इतिहास में एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर है।
उनका केवल एक ही ग्रंथ प्राप्त होता है आलोचना के क्षेत्र में, एसे ऑन ड्रामेटिक पोएसी, और इसमें उनके जो भी आलोचना संबंधी दृष्टिकोण है, चाहे काव्य के संबंध में है, चाहे नाटक के संबंध में है, अथवा साहित्य की अन्य विधाओं के संबंध में उन, उनके जो भी दृष्टिकोण है, उनकी जो भी विचारधारा है, इस कृति में पूरी तरह से परिलक्षित होती है। थोड़ा हम उनके युग का भी अध्ययन कर लेते हैं, क्योंकि प्रत्येक जो राइटर होता है, प्रत्येक जो आलोचक होता है, वह अपने युग और देश काल की परिस्थिति से अनिवार्य रूप से प्रभावित होता है। तो सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में इंग्लैंड में स्वतंत्र राष्ट्रीय भावना का उदय हुआ, राष्ट्रीयता की चेतना जगी, और उस समय जो फ्रांस के अधीन था इंग्लैंड, बेकन, शेक्सपियर और मिल्टन की काव्य रचनाओं के परिणाम स्वरूप इंग्लैंड में एक राष्ट्रीय आत्मविश्वास जागृत हुआ। मध्ययुगीन अंग्रेजी कला साहित्य चिंतन का विकास हुआ। इन्हीं परिस्थितियों में इंग्लैंड में जॉन ड्राइडन का आगमन हुआ और उनके साथ स्वच्छंदतावाद के स्थान पर नवशास्त्रवाद का श्री गणेश हुआ। तो उस समय जो परिस्थितियां थी, जो काल था, वह किसका टाइम पीरियड था? क्लासिकल लिटरेचर का, क्लासिसिज्म का, अब सॉरी रोमांटिसिज्म का। रोमांटिसिज्म सिज्म को क्या बोलते हैं? स्वच्छंदतावाद। रोमांटिसिज्म को क्या बोलते हैं? स्वच्छंदतावाद। इस स्वच्छंदतावाद के प्रतिक्रिया स्वरूप जो नया आंदोलन उत्पन्न हुआ, जो नया आंदोलन शुरू हुआ, उसे कहा जाता है नवशास्त्रवाद। तो इसी दौरान उनका जन्म होता है, उनका साहित्य, उसके बाद उनका साहित्य के क्षेत्र में आगमन होता है। जो बुलर नाम के विद्वान थे, वे नवशास्त्रवाद के प्रतिष्ठाता थे। प्रतिष्ठाता मतलब होता है उनके पायनियर। नवशास्त्रवाद मतलब नियो क्लासिसिज्म। उसने साहित्य के लिए कुछ नियम निर्धारित किए, जिन्हें फ्रांस में एक शताब्दी तक स्वीकार किया गया, जिनका प्रभाव इंग्लैंड पर भी पड़ा। तो जो नियो क्लासिसिज्म का जन्म हुआ था फ्रांस में, और इंग्लैंड का जो साहित्य था वह भी इसी से प्रभावित था। नव्य शास्त्रवादी सिद्धांत का केंद्रीय बिंदु है, महत्वपूर्ण बिंदु कौन सा है नियो क्लासिसिज्म का? ये सब बातें आपको जानना बहुत ही जरूरी है, क्योंकि इसी के प्रतिक्रिया स्वरूप जॉन ड्राइडन का आगमन होता है। उन्होंने नई विचारधारा दिया इसके विरोध में। तो नव्य शास्त्रवादी सिद्धांत का केंद्रीय बिंदु क्या है? नियो क्लासिसिज्म जिसे हम कहते हैं, उसका महत्वपूर्ण बिंदु क्या है? मानव प्रकृति का अनुकरण। यहाँ पर मानव प्रकृति से उन्होंने अर्थ लिया है मानव का स्वभाव, ह्यूमन नेचर, ह्यूमन नेचर का अनुकरण, जो सभी देशों और कालों में पाया जाता है। मतलब जो साहित्य है वह किससे अनुप्राणित होता है? मानव की विचारधारा से, उनकी प्रकृति से, ह्यूमन नेचर से। उन्होंने काव्य में देवताओं, राक्षसों और संतों और देवपुत्रों को न लाने का परामर्श दिया। प्राचीन ग्रंथों के अनुकरण पर जोर दिया। उन्होंने औचित्य पर बल दिया। कवियों को निर्देश दिया कि वे लोग पर निंदा, क्रूरता और गरीबी का चित्रण न करें। तो उन्होंने कुछ नियम निर्धारित कर दिया गया।
नियो क्लासिसिज्म के अंतर्गत साहित्य लेखन के लिए कुछ नियम निर्धारित किए गए, और जिसमें क्या नियम थे कि काव्य में देवताओं और राक्षसों, संतों, देवपुत्रों इत्यादि का उल्लेख नहीं होना चाहिए। भले ही हमको प्राचीन ग्रंथों का अनुकरण करना है, लेकिन इन सबसे दूर रहना है। और साहित्य का एक औचित्य होना चाहिए, उपयोगिता होनी चाहिए, साहित्य का एक प्रयोजन होना चाहिए। साथ ही उन्होंने कवियों को यह कहा कि वे लोग दूसरों की निंदा, क्रूरता और गरीबी का चित्रण न करें। अब जॉन ड्राइडन का जन्म हुआ था सन 1631 ईस्वी में। उनकी काव्य रचना का प्रारंभ एक शोक गीत से हुआ, एलिजी जिसको बोलते हैं अंग्रेजी में। शोक गीत से उन्होंने काव्य रचना शुरू किया और उस समय वे स्कूल में अध्ययन कर रहे थे। लेकिन सोलह से इनकी रचनाओं में उत्कृष्टता की झलक मिलने लगी। उन्होंने नाटक भी लिखना शुरू किया, लेकिन उन्हें कोई विशेष सफलता हासिल नहीं हुई। और इनकी ख्याति सोलह सौ सड़सठ में लिखे नाटक द इंडियन एम्परर से फैली। यह इनका बहुत, इनकी बहुत ही प्रसिद्ध कृति है द इंडियन एम्परर। यह नाटक है, आलोचना के क्षेत्र का यह ग्रंथ नहीं है। और सोलह सौ अड़सठ में जॉन ड्राइडन की एसे ऑन ड्रामेटिक पोएसी नामक कृति प्रकाशित हुई, जो संवाद के रूप में है। मतलब चार लोग हैं इसमें, चारों लोग आपस में डिस्कस करते हैं, संवाद करते हैं, डायलॉग के रूप में। इसमें प्राचीन, नवीन, फ्रेंच और एलिजाबेथन युगीन नाटक साहित्य पर विचार व्यक्त किया गया है। नाटक की चर्चा में ही काव्य की सामान्य प्रकृति, काव्य का प्रयोजन, काव्य का मूल्य आदि पर महत्वपूर्ण विचार प्रस्तुत किए गए हैं। यहाँ पर मैं पृष्ठभूमि बता रहा हूँ कि उनकी साहित्यिक पृष्ठभूमि कैसे शुरू हुई, किन परिस्थितियों में उन्होंने लिखना शुरू किया और उनकी आलोचना की विषय वस्तु मुख्य रूप से क्या रही। तो जो ड्रामेटिक पोएसी है वह वास्तव में डायलॉग के रूप में है। चार विद्वानों के डायलॉग्स हैं, आपस में वो डिस्कस करते हैं और किन बातों पर डिस्कस करते हैं, नाटकों पर वो डिस्कस करते हैं। लेकिन नाटकों पर चर्चा के दौरान ही वे काव्य संबंधी मामलों पर भी, विषयों पर भी चर्चा करते हैं। अब विद्वान लोग जॉन ड्राइडन की मौलिकता के इतने कायल हैं कि वे उन्हें अंग्रेजी समीक्षा का जनक मानते हैं। इन्हें फादर ऑफ इंग्लिश क्रिटिसिज्म कहा जाता है। तो आप समझ सकते हैं कितने महान व्यक्तित्व हैं जॉन ड्राइडन कि जो विद्वान हैं अंग्रेजी के, अंग्रेजी के जो साहित्यकार हैं, जो आलोचक हैं, वे इन्हें क्या कहते हैं, father of the English criticism, अंग्रेजी समीक्षा का जनक मानते हैं। और एक समीक्षक का तो यहाँ तक मत है कि जॉन ड्राइडन अंग्रेजी साहित्य में प्रथम व्यावहारिक समीक्षक हैं, प्रश्न फर्स्ट प्रैक्टिकल क्रिटिक हैं। मतलब जॉन ड्राइडन ड्राइडन अंग्रेजी साहित्य के प्रथम व्यावहारिक समीक्षक हैं। तो जो छोटे छोटे जो क्वेश्चंस आते हैं विभिन्न परीक्षाओं में ऑब्जेक्टिव टाइप, वह भी प्रश्न आपसे बन जाएंगे। इन सब चीज़ों को आपको ध्यान से देखना है।
अब जॉन ड्राइडन प्लेटो और अरस्तु से उतने प्रभावित नहीं है जितना लोंजाइनस से। लोंजाइनस का सिद्धांत क्या कहलाता है? उदात्तवाद कहलाता है, sublime, the theory of sublime Longinus का सिद्धांत है। लेकिन वे अरस्तु और प्लेटो से उतना प्रभावित नहीं है जितने लोंजाइनस से प्रभावित हैं। प्राचीन के प्रति निष्ठा रखते हुए भी वे नवीन के प्रति आकृष्ट थे। परंपरा उन्हें मान्य थी, पर युग का अनुरोध भी उनके लिए उपेक्षणीय न था। इस प्रकार आप कह सकते हैं उनमें जो प्राचीन साहित्य है और जो नवीन साहित्य है, दोनों का समागम देखने को मिलता है। प्राचीन साहित्य के प्रति, प्राचीन सिद्धांतों के प्रति, प्राचीन शास्त्रों के प्रति उनके मन में सम्मान का भाव है, लेकिन वे वास्तव में नवीनता के प्रति आकृष्ट थे, कुछ नया लिखना, कुछ नया करना चाह रहे थे। लेकिन फिर भी इसका मतलब यह है कि उन्होंने अपनी प्राचीन परंपराओं का सम्मान करते हुए भी आधुनिकता को पूरा महत्व प्रदान किया, अपने युग को, अपने परिवेश को उन्होंने पर्याप्त महत्व दिया। उन्होंने अरस्तु, होरेस और बायलो के साहित्यिक सिद्धांत को भी अस्वीकार कर दिया। तो प्राचीन जो बड़े बड़े विद्वान हुए हैं, ये क्या बोलते हैं, जैसे अरस्तु हैं, होरेस हैं, बॉयलो हैं, इनके साहित्यिक सिद्धांतों को भी इन्होंने, जो यूनानी जो बड़े बड़े विद्वान हैं, उनके सिद्धांतों को इन्होंने अस्वीकार कर दिया। उनके अनुसार नियमों के पालन से उच्च कोटि की साहित्यिक रचना का निर्माण नहीं हो सकता। मतलब यदि आप साहित्य को स्वतंत्रता प्रदान नहीं करेंगे, उन्मुक्तता प्रदान नहीं करेंगे, नियम और कानून के बंधनों में जकड़ देंगे, तब अच्छे साहित्य का निर्माण नहीं हो सकता, यह उनका मानना था। जॉन ड्राइडन नाटककार, कवि और लेखक तीनों रूपों में सामने आते हैं। उनका प्रसिद्ध नाटक है राइवल लेडीज, जिसमें उन्होंने पद्य का प्रयोग उचित माना है। तो उन्होंने एक नाटक लिखा है जो बहुत प्रसिद्ध हुआ, राइवल लेडीज, और इसमें उन्होंने जो डायलॉग के रूप में इन्होंने पद्य को बहुत ही उचित माना है। जैसे आप अंधा युग देखते हैं धर्मवीर भारती का, तो वह एक पद्यात्मक रचना है, गीति नाट्य है। तो वैसे उन्होंने काव्य में, नाटक में संवादों के रूप में गद्य के स्थान पर पद्य के प्रयोग को उचित माना है, जैसे हमारे यहाँ अंधा युग है। सन 1670 ईस्वी में इन्हें राष्ट्र कवि के पद से सम्मानित किया गया। तो बहुत बड़ा सम्मान है इंग्लैंड में, यह नेशनल पोएट के रूप में इन्हें सम्मानित किया गया। इस प्रकार संघर्ष और सम्मान का जीवन व्यतीत करते हुए जॉन ड्राइडन की मृत्यु सन 1700 ईस्वी में हुई। तो इनको अपने जीवन में भले ही बहुत संघर्ष भी करना पड़ा, लेकिन उन्हें बहुत ज़्यादा सम्मान प्राप्त हुआ। अब जॉन ड्राइडन के काव्य सिद्धांत, तो अभी तक हमने उनकी पृष्ठभूमि देखी, उनके जीवन के बारे में हमने देखा, उनकी कृतियों का हमने अध्ययन किया, और अब हम देखेंगे कि जॉन ड्राइडन के काव्य संबंधी कौन से विचार हैं। तो मुख्य रूप से यहाँ से आपका प्रश्न शुरू होता है। लेकिन जब आप कोई भी उत्तर लिखते हैं तब साहित्यकार के युग और परिवेश का, उनकी रचनाओं का भी आपको वर्णन करना जरूरी है, जिसे हम कहते हैं प्रस्तावना या फिर इंट्रोडक्शन। तो अभी तक हमने जो देखा वह था इंट्रोडक्शन। हालांकि परीक्षा में आपको प्रस्तावना शब्द लिखने की जरूरत नहीं होती है। अब हम देखते हैं जॉन ड्राइडन के काव्य सिद्धांत कौन सा है। तो यह आपका प्रश्न का पहला भाग है, जॉन ड्राइडन के काव्य सिद्धांत। तो क्या है उनके काव्य सिद्धांत? जॉन ड्राइडन स्वस्थ साहित्य चिंतक थे। उनके मतों का मनन करना साहित्य जिज्ञासियों के लिए अत्यंत उपादेय है, उपयोगी है। मतलब उनका जो थॉट है, उनके जो विचारधारा है, जो विचार हैं, जो दृष्टिकोण है, बहुत ही उन्नत हैं, आधुनिक हैं। इसलिए जो भी साहित्य के जिज्ञासु विद्यार्थी हैं, जो छात्र हैं, पाठक हैं, उनके लिए इनका अध्ययन करना बहुत ही जरूरी है, उपयोगी है। नाटक के विषय में और उसी प्रसंग में कविता के संदर्भ में उन्होंने जो कुछ कहा था उसका संक्षिप्त विवरण इस प्रकार है। तो उनके जो डायलॉग्स के रूप में चार लोगों के बीच में जो संवाद है, ऐसे हैं ड्रामेटिक पोएसी में चार लोगों के बीच जो संवाद होता है वह वास्तव में नाटक के विषय में है, लेकिन बीच बीच में उन्होंने काव्य के संबंध में भी चर्चा किया और ये पूरे दृष्टिकोण उन्हीं के हैं। भले उन्होंने चार कैरेक्टर लिया डिस्कस करने के लिए, काल्पनिक कैरेक्टर हैं चारों, लेकिन वास्तव में उन्हीं की विचारधारा उसमें परिलक्षित होती है। काव्य को उन्होंने परिभाषित करते हुए कहा है, जॉन ड्राइडन के मतानुसार काव्य की निम्नांकित परिभाषा होगी। काव्य मानव प्रकृति का यथार्थ और सप्रमाण मानस चित्र है। मतलब काव्य जो ह्यूमन नेचर है, जो मानव का जो स्वभाव है, उसका रियलिस्टिक पिक्चर है, यथार्थ चित्रण है और सप्राण मानस चित्र है। सप्राण मतलब होता है लिविंग अथवा जीवंत, और यह कैसा है, मेंटल इमेज है, मानस चित्र है। तो काव्य ह्यूमन नेचर का क्या है, लिविंग मेंटल इमेज है। काव्य मानव की प्रकृति का, मानव के स्वभाव का यथार्थ मतलब रियलिस्टिक चित्र है और लिविंग है, बिल्कुल जीवंत चित्रण करता है, और मानस चित्र है, मेंटल इमेज है। मतलब काव्य को जब हम पढ़ते हैं तब हमको ह्यूमन नेचर का बिल्कुल भी लिविंग पिक्चर प्राप्त हो जाता है, जीवंत चित्र हमारे दिमाग में बन जाता है, मेंटल इमेज बन जाता है। वह मानव जाति को आनंद और शिक्षा प्रदान करने के निमित्त है। काव्य के प्रयोजन को इन्होंने स्पष्ट करते हुए कहा है कि काव्य का प्रयोजन अथवा काव्य का उद्देश्य क्या है, मानव जाति को आनंद प्रदान करना, यह पहला प्रयोजन है, और दूसरा प्रयोजन क्या है, शिक्षा प्रदान करना। इन दोनों, दोनों में इन्होंने आनंद को ज़्यादा महत्व दिया है। वह मानव प्रकृति अर्थात स्वभाव के भावों, मानसिक स्थितियों और भाग्य परिवर्तनों को प्रस्तुत करता है।
काव्य में कौन कौन सी बातें आती है? मानव का स्वभाव अथवा मानव की प्रकृति, ह्यूमन नेचर, और दूसरा भाव, भाव मतलब feelings and emotions of human being, और तीसरा है मानसिक स्थितियों, मेंटल डिस्पोजिशंस और भाग्य परिवर्तनों को प्रस्तुत करता है। भाग्य परिवर्तन means changes in the fate of the various people, लोगों के भाग्य में जो बदलाव आता है, जो लोगों के भाग्य में जो परिवर्तन होता है, ये सारी बातें किसी भी काव्य में परिलक्षित होती हैं अथवा होनी चाहिए। तो इस परिभाषा में हम देखते हैं पांच महत्वपूर्ण बातें कही गई हैं। जॉन ड्राइडन ने काव्य की जो परिभाषा दी गई है उसकी पांच महत्वपूर्ण बातें कौन-कौन सी हैं? काव्य का संबंध मानव प्रकृति अर्थात मनुष्य के स्वभाव से है। पोएट्री का संबंध ह्यूमन नेचर से है, है ना। और दूसरा क्या है? काव्य मानव स्वभाव का मानसिक चित्र या बिंब है, मेंटल इमेज है। पोएट्री क्या है? ह्यूमन नेचर का मेंटल इमेज है। काव्य मानव स्वभाव का मानसिक चित्र या बिंब है, हमारे दिमाग में बनने वाला इमेज है। और ये इमेज किसका है? ह्यूमन नेचर का है। तीसरा, काव्य में मानसिक चित्र यथार्थ होना चाहिए। मतलब ठीक है, हमारे मन में एक इमेज बन रहा है, एक बिंब उभर कर आ रहा है, लेकिन वास्तव में वह बिंब कैसा होना चाहिए? रियलिस्टिक होना चाहिए, पूरी तरह से काल्पनिक नहीं होना चाहिए। जो इमेज हमारे दिमाग में बन रहा है, जो बिंब हमारे दिमाग में बन बन रहा है, वह कैसा होना चाहिए? रियलिस्टिक होना चाहिए, यथार्थ के धरातल पर आधारित होना चाहिए, यथार्थ से प्रेरित होना चाहिए। इसके बाद काव्य में मानसिक चित्र सप्राण होना चाहिए और वह इमेज भी कैसा होना चाहिए? वह इमेज होना चाहिए बिल्कुल लिविंग होना चाहिए, बिल्कुल जीवंत होना चाहिए, सप्राण होना चाहिए, जिसमें प्राण है। तो हमारे दिमाग में जो इमेज बनता है, ह्यूमन नेचर का जो इमेज बन रहा है, मेंटल इमेज बन रहा है, जो बिंब बन रहा है, वह कैसा होना चाहिए? जीवंत होना चाहिए। और इसके बाद काव्य का प्रयोजन आनंद और शिक्षा देना है। तो जॉन ड्राइडन के अनुसार काव्य के दो प्रयोजन हैं, पहला है आनंद प्रदान करना और दूसरा है शिक्षा प्रदान करना। और इन दोनों में भी जॉन ड्राइडन ने आनंद को प्रमुख प्रयोजन माना है और शिक्षा देना को सेकेंडरी माना है। अब काव्य का विषय कैसा होना चाहिए, इसके बारे में जॉन ड्राइडन का मत है। जॉन ड्राइडन का स्पष्ट मानना है कि काव्य और नाटक की विषय वस्तु उपयुक्त होनी चाहिए, क्योंकि जैसे उचित उपयोग न होने से सर्वोत्तम औषधि भी अपना गुण खो देती है, उसी प्रकार उपयुक्त विषय का चयन न करने से काव्य पाठकों को आकृष्ट नहीं कर सकता, वह निष्प्रभ हो जाता है। तो जॉन ड्राइडन का मानना है चाहे कविता हो अथवा नाटक हो, उसका विषय उपयुक्त होना चाहिए, बिल्कुल सही होना चाहिए।
जैसे कोई दवाई है, अगर सही मात्रा में आपने दवाई का सेवन नहीं किया, जितना डोज आपको लेना है मेडिसिन का आपने उतना डोज नहीं लिया, तो आपके उसके लिए कोई प्रभावी होगा क्या? आपकी बॉडी के लिए कोई इफेक्टिव नहीं होगा। जैसे यदि आप बीमार हैं, डॉक्टर ने जितना डोज लेने को आपको बोला है मेडिसिन का, आप उतना डोज यदि नहीं लेते हैं तो क्या होगा? दवाई का कोई असर नहीं होगा। ठीक वैसे ही नाटक लिखते समय अथवा काव्य लिखते समय हमको यह ध्यान रखना है कि जो जिस विषय का हम चयन कर रहे हैं वह पूरी तरह से उपयुक्त होना चाहिए, उचित होना चाहिए, नहीं तो वह श्रोताओं अथवा पाठकों को किसी भी प्रकार से आकृष्ट नहीं कर सकेगा, वह निष्प्रभावी हो जाएगा। अब काव्य की कथा वस्तु, कथा वस्तु मतलब होता है प्लाट, इसको आप विषय वस्तु भी कह सकते हैं। काव्य का प्लाट कैसा होना चाहिए? काव्य की कथा वस्तु के साथ पात्रों का चरित्र भी महान तथा गौरवपूर्ण होना चाहिए। तो इसलिए लोंजाइनस इससे ज्यादा प्रभावित हैं, जो उदात्तवाद। लोंजाइनस का सिद्धांत क्या है? सबलाइम का सिद्धांत है, सबलाइम ऑफ थियरी ऑफ सबलाइमनेस। तो उदात्त का जो सिद्धांत दिया है वैसे इनका भी यह मानना है कि जिन पात्रों को लिया जाता है, जिन पात्रों पर काव्य आधारित है, उनका चरित्र भी महान होना चाहिए, गौरवपूर्ण होना चाहिए, उदात्त होना चाहिए। यदि काव्य अथवा नाटक का विषय साधारण या निम्न स्तर का होगा तो कवि उत्कृष्ट रचना का निर्माण नहीं कर पाएगा। तो काव्य और नाटक की कथा वस्तु चुनते समय, विषय वस्तु का निर्धारण करते समय इसका ध्यान रखना चाहिए कि यदि विषय वस्तु अथवा कथा वस्तु साधारण है, निम्न स्तर का है, तब कवि किसी भी प्रकार की उत्कृष्ट उत्कृष्ट रचना का निर्माण अथवा सृजन नहीं कर सकता। साथ ही कवि को विषय का चुनाव करते समय युग की रुचि और पाठकों के मानसिक स्तर का भी ध्यान रखना आवश्यक है, क्योंकि ऐसा न करने पर वह अपने युग की जनता को आनंद प्रदान नहीं कर सकेगा, जो उसका प्रमुख कर्तव्य है। अब केवल उसको स्वांतः सुखाय साहित्य की रचना नहीं करनी है। काव्य का सृजन का मुख्य उद्देश्य क्या है? आनंद प्रदान करना और शिक्षा प्रदान करना है। तो लोग आनंद कब प्राप्त करेंगे? जब कोई विषय वस्तु अथवा कथा वस्तु अथवा कोई काव्य उनकी रुचि के अनुकूल होगा, तभी तो उसमें आनंद प्रदान करेंगे। तो उनको अपने समय का भी ध्यान रखना है, अपने युग और परिवेश का भी ध्यान रखना है, क्योंकि आनंद प्रदान करना उसका प्रमुख कर्तव्य है और आनंद प्रदान करने के साथ साथ लोगों को शिक्षा भी मिलनी चाहिए। तो इसलिए वह अपने युग के पाठकों अथवा श्रोताओं की रुचि का भी ध्यान रखना है और उनके मानसिक स्तर का भी ध्यान रखते हुए उसे काव्य का सृजन करना है, यह कवि का प्रमुख कर्तव्य है। काव्य का प्रयोजन, पर्पस ऑफ पोएट्री। काव्य का प्रयोजन क्या है? भारतीय विद्वानों ने भी इस पर बहुत सारे विद्वानों ने अपने विचार रखे हैं कि काव्य का प्रयोजन क्या होगा। भारतीय काव्य शास्त्र में मैंने इस पर पर्याप्त चर्चा किया है, वहां पर जाकर आप मेरा लेक्चर देख सकते हैं। और मुझे आपको बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि भारतीय काव्यशास्त्र, पाश्चात्य काव्यशास्त्र और हिंदी आलोचना के मेरे जितने भी लेक्चर्स हैं वे छात्रों के बीच में बहुत ज़्यादा लोकप्रिय हैं। आप लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया है, इसके लिए मैं आप सबको धन्यवाद देता हूँ।
और एक बात और कहना चाहूँगा कि मेरे लेक्चर्स को जब आप अटेंड करते हैं तो सबसे जो प्रमुख बात है वह धैर्य है। बहुत धैर्य से शुरू से अंत तक देखें तो जो ये जो ऑडियो विजुअल्स जो आप देखते हैं वो आपके दिमाग में बहुत देर तक ये बातें मेरी रहेंगी। और आप परीक्षाओं में एक तो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस आते हैं तो उनको आप बहुत ही आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हैं, और आप अगर लिखने वाला परीक्षा है तो आप बहुत ही अच्छा उत्तर लिख सकते हैं। डिस्क्रिप्टिव पेपर में बहुत अच्छा उत्तर आप लिख सकते हैं। तो काव्य के प्रयोजन कौन कौन से हैं? जॉन ड्राइडन का जो टाइम था उसमें काव्य के तीन प्रयोजन माने गए। पर्पस ऑफ पोएट्री तीन माने गए। काव्य के लिखने के क्या क्या प्रयोजन माने जाते थे? पहला शिक्षा देना, टू एजुकेट द पीपल, दूसरा आनंद देना, और तीसरा आत्मोल्लास। आत्मोल्लास मतलब खुद की खुशी, अपने आत्मा की खुशी। अब जॉन ड्राइडन का क्या मानना है? उनके समय में तो तीन काव्य प्रयोजन थे। जॉन ड्राइडन के अनुसार पाठकों को आनंद देना और शिक्षा देना काव्य का प्रयोजन है। लेकिन सिडनी ने क्या माना था? सिडनी नाम के जो आलोचक हुए हैं, जो विद्वान हुए हैं, उनका कहना था आनंद के माध्यम से शिक्षा देना काव्य का प्रयोजन है। सिडनी का कहना है आनंद के माध्यम से शिक्षा देना काव्य का प्रयोजन है। काव्य से आनंद और शिक्षा कैसे मिलती है? इसके उत्तर में जॉन ड्राइडन ने लिखा है, क्योंकि काव्य मानव स्वभाव का यथार्थ और जीवंत चित्र प्रस्तुत करता है, इसलिए पाठकों, दर्शकों या श्रोताओं को काव्य से ज्ञान प्राप्त होता है और ज्ञान से आनंद की अनुभूति होती है। मतलब जो काव्य में मानव स्वभाव का यथार्थ चित्रण होता है तो उसका पढ़ने के बाद लोगों को क्या लगता है, उनमें साधारणीकरण जागृत हो जाता है कि लगता है भाई मेरी हमारी भावनाओं को कवि ने व्यक्त किया है, मेरी भावनाओं को ही कवि ने अभिव्यक्ति प्रदान किया है, तो इससे उन्हें आनंद प्राप्त होता है। श्रोताओं को या पाठकों को या दर्शकों को, नाटक में दर्शक होते हैं, उनको आनंद प्राप्त होता है। ऐसा प्रतीत होता है कि कवि ने मेरी ही अनुभूतियों को चित्रित किया है, अभिव्यक्ति प्रदान किया है, इसलिए पहले तो उन्हें ज्ञान प्राप्त होता है, या पहले आनंद प्राप्त होता है और बाद में उन्हें ज्ञान भी प्राप्त होता है। इस प्रकार उन्हें आनंद और ज्ञान दोनों की अनुभूति होती है। अब सिडनी ने कहा था कि आनंद के माध्यम से शिक्षा मिलती है, किंतु जॉन ड्राइडन ने क्या कहा, सिडनी की बात को उलटकर कहा कि काव्य आनंद के माध्यम से शिक्षा नहीं देता, वरन काव्य के माध्यम से जो ज्ञान या शिक्षा मिलती है वह आनंद की प्राप्ति में सहायक है। तो सिडनी का उल्टा बात करता है कि आनंद से शिक्षा मिलती है, लेकिन इनका क्या कहना है, जो हमको ज्ञान मिलता है उस ज्ञान से हमको आनंद प्राप्त होता है, हमारे मन की दुविधा दूर होती है, तो ये क्या होता है, हमको आनंद की प्राप्ति में सहायक है।
तात्पर्य यह है कि जॉन ड्राइडन आनंद देने को एकमात्र तो नहीं परंतु प्रमुख लक्ष्य स्वीकार करते हैं। काव्य पढ़ते समय आनंद का ही अनुभव होता है, शिक्षा तो बाद में मिलती है। तो जॉन ड्राइडन का यह कहना है कि भले इन्होंने ये नहीं कहा है कि आनंद ही एकमात्र काव्य का प्रयोजन है, लेकिन उन्होंने यह जरूर कहा है कि आनंद काव्य का प्रमुख प्रयोजन है। काव्य के पढ़ते समय हमको आनंद प्राप्त हो जाता है, जो कि तुरंत प्राप्त हो जाता है, और हम इसे शिक्षा बाद में ग्रहण करते हैं, बाद में हमको शिक्षा भी मिल जाती है। जैसे भारतीय काव्यशास्त्र में आचार्य कुंतक ने भी आनंद को काव्य का तत्काल भावित अर्थात अध्ययन करते समय प्राप्त होने वाला आनंद कहा है, और शिक्षा या उपदेश को कालांतर भावित अर्थात अध्ययन समाप्त होने पर प्राप्त होने वाला प्रयोजन माना है। आचार्य कुंतक का यह कहना है कि काव्य को पढ़ने पर सबसे पहले अर्थात तत्काल हमको आनंद की प्राप्ति होती है और शिक्षा तो हमको बाद में मिलती है। तो आचार्य कुंतक जो कहना चाहते हैं, जॉन ड्राइडन ने भी वही बात कही है। तात्पर्य यह है कि कुंतक के समान जॉन ड्राइडन ने भी यह माना है कि शिक्षा या उपदेश काव्यानंद के संचरण में सहायक है, किंतु काव्य का प्रमुख लक्ष्य आनंद प्रदान करना ही है। मतलब जॉन ड्राइडन, कुंतक के समान ही जॉन ड्राइडन ने भी यह माना है कि काव्य का प्रमुख प्रयोजन लोगों को आनंद प्रदान करना है, इसके साथ ही साथ उन्हें शिक्षा भी मिल जाती है, यह उनका कहना है। अब अनुकरण और कल्पना। अनुकरण मतलब होता है किसी चीज का इमिटेशन, किसी चीज का नकल करना, अनुकरण करना। और कल्पना का मतलब होता है इमेजिनेशन। तो प्लेटो, अरस्तु और सिडनी, अब यहाँ पर हम जॉन ड्राइडन के विचार देखेंगे अनुकरण और कल्पना के संबंध में। प्लेटो, अरस्तु और सिडनी, प्लेटो, अरस्तु और सिडनी नाम के जो विद्वान हुए, इन्होंने तीनों ने स्वीकार किया था कि कला अनुकरण प्रधान है। मतलब कोई भी कला, चाहे चित्रकारी हो, चाहे संगीत हो, चाहे जो भी काव्य लेखन हो, नाटक लेखन हो, ये अनुकरण प्रधान है। किंतु तीनों ने अनुकरण शब्द का अलग अलग अर्थ माना। प्लेटो के अनुसार अनुकरण का अर्थ है हुबहू नकल, जैसे फोटोकॉपी होता है। तो प्लेटो के अनुसार क्या है? हुबहू नकल करना, पूरी तरह से नकल कर लेना है, ए टू जेड। अरस्तु के अनुसार अनुकरण का अर्थ है कल्पनात्मक निर्माण या पुनः प्रस्तुतिकरण। लेकिन अरस्तु ने क्या माना है? कला को पुनर्सृजन माना है, कल्पनात्मक पुनर्निर्माण निर्माण माना है। मतलब जो चीज पहले से उसका अनुकरण तो करना है, लेकिन उसका अनुकरण इस तरह करना है कि उसका नया पुनः प्रस्तुतिकरण है, पुनर्सृजन हो जाए, नए सिरे से हमको सृजित कर सकें। और सिडनी का क्या कहना है? सिडनी के मन, मत में कवि दृश्यमान संसार का नहीं, वरन अपने मन के आदर्श संसार की भावना का अनुकरण करता है। तो सिडनी ने सिडनी ने एक नया कॉन्सेप्ट दे दिया कि कवि के मन में जो आदर्श भावनाएं विद्यमान हैं, कवि के मन में जो आदर्श संसार है, उसका अनुकरण करते हुए वह काव्य का रचना करता है। वह दृश्यमान जगत, जो दृष्टिगोचर जगत है जिसमें हम रहते हैं, उसका अनुकरण नहीं करता।
प्लेटो के अनुसार दृश्यमान जगत का अनुकरण करता है कोई कवि, और अरस्तु के अनुसार दृश्यमान जगत का पुनर्सृजन करता है अनुकरण करते हुए, और सिडनी, सिडनी के अनुसार दृश्यमान जगत का अनुकरण नहीं करता है कोई कवि। इन विभिन्न प्रकार के विरोध, विरोधाभासों के बीच में जॉन ड्राइडन ने अनुकरण के स्थान पर मानस चित्र या बिंब या इमेज शब्द का प्रयोग किया है। तो जॉन ड्राइडन ने इन विचारधाराओं से प्रभावित न होते हुए भी उन्होंने कहा है कि अनुकरण के स्थान पर उन्होंने मानस चित्र कहा है। मानस चित्र मतलब मेंटल इमेज या इमेज या बिंब जिसे हम कहते हैं हिंदी साहित्य में। बिंब के ऊपर भी मेरा बहुत ही फेमस लेक्चर है, आप जाकर देख सकते हैं प्लेलिस्ट में। इसके बाद जॉन ड्राइडन के अनुसार कवि मानव स्वभाव के कार्यों, भावों और भाग्य परिवर्तनों को प्रस्तुत करता है। जॉन ड्राइडन के अनुसार कवि अपने काव्य में किन किन बातों का उल्लेख करता है? मानव स्वभाव, ह्यूमन नेचर, भावों मतलब फीलिंग्स एंड इमोशंस और भाग्य परिवर्तन, चेंजेस इन द फैट्स को प्रस्तुत करता है। उसके अनुसार कवि अपनी प्रतिभा और कल्पना शक्ति के द्वारा मुख्य विषय वस्तु को ज्यों का त्यों न प्रस्तुत कर उसमें कुछ जोड़ता है और कुछ घटाता है, कुछ ऐसा चमत्कार या सौंदर्य ला देता है कि वह मौलिक प्रतीत होने लगती है। वह विषय वस्तु की कुरूपता को ढक देता है और उसके सौंदर्य को बढ़ा देता है। इस प्रकार भले ही जो साहित्यकार है अथवा जो कवि है वह क्या करता है, अनुकरण तो वह करता है, अपने आसपास अपने युग, परिवेश और दृश्यमान जगत का अनुकरण तो वह करता है, लेकिन उसको हुबहू उसका नकल नहीं करता, हुबहू उसका अनुकरण नहीं करता, बल्कि उसमें अपनी प्रतिभा से, प्रतिभा से, उसमें अपनी प्रतिभा से और अपनी कल्पना के माध्यम से उसमें कुछ परिवर्तन कर देता है, उसमें कुछ कमी हो तो उसको हटा देता है, कुछ नई अच्छी बात जोड़ देता है, उसमें सौंदर्य उत्पन्न कर देता है, चमत्कार उत्पन्न कर देता है। इसलिए वह हमको मौलिक प्रतीत होने लगती है। और विषय वस्तु में जो भी कमी हो, जो भी कुरूपता हो, उसको वह ढक देता है और उसके सौंदर्य को बढ़ा देता है अपनी प्रतिभा के माध्यम से, अपनी मौलिकता के माध्यम से और अपनी कल्पना शक्ति के माध्यम से। तात्पर्य यह है कि जॉन ड्राइडन के अनुसार कवि या कलाकार केवल अनुकरण करने वाला नहीं है। He is not a mere imitator, बल्कि वह अनु, वह अनुकर्ता नहीं, सृष्टा है। इसका मतलब यह है कि वह केवल अनुकरण ही नहीं करता, बल्कि वह नवीन नव सृजन करता है, नव निर्माण करता है, पुनर्निर्माण करता है। उसका उद्देश्य मूल विषय वस्तु से भी अधिक सुंदर, अधिक आनंदप्रद रचना का निर्माण करना है। मूल विषय वस्तु कौन सी है? जिसका वह अनुकरण कर रहा है, जिसका मेंटल इमेज बन रहा है। तो जो बिंब या इमेज उसके दिमाग में बना है, उसको वह अपनी प्रतिभा के माध्यम से, अपनी कल्पना शक्ति के माध्यम से जो मूल विषय वस्तु है उससे भी अधिक सुंदर, अधिक आनंदप्रद रचना का वह निर्माण कर देता है।
तो यह आप समझ सकते हैं काव्य के संबंध में उनके विचार। इसलिए वह कवि की तुलना बंदूक बनाने वाले और घड़ी बनाने वाले से करता है। जिस प्रकार बंदूक या घड़ी बनाने में इस्पात और चांदी महत्वपूर्ण होते हुए भी असली मूल्य के नहीं होते, असली महत्व तो बनाने की कला और चतुराई में निहित होता है। इसी प्रकार काव्य रचना में विषय की अपेक्षा कवि की कल्पना शक्ति और विवेक शक्ति या प्रतिभा अधिक महत्वपूर्ण होती है। प्रतिभा और कल्पना में भी जॉन ड्राइडन कल्पना को अधिक महत्व देते हैं। तो उस समय हो सकता है कि इंग्लैंड में बंदूक और ये बनाने में, घड़ी बनाने में इस्पात और चांदी का प्रयोग होता रहा हो। तो उनका कहना है कि अलग अलग जो कारीगर होते हैं, जो बनाने वाले होते हैं, जो बंदूक बनाते हैं, जो घड़ी बनाते हैं, उनको अलग अलग कारीगर उनको यही चीज़ें दे दें, इस्पात भी दे दें, लोहा भी दे दें, चांदी भी दे दें, तो ज़रूरी नहीं है कि वह सब एक जैसा बना लें। वास्तव में बंदूक बनाने या घड़ी बनाने में चांदी और इस्पात उतने महत्वपूर्ण नहीं है जितने के बनाने वाले कारीगर में जो प्रतिभा है, उसमें जो कल्पना शक्ति है, जो उसमें जो टैलेंट है, वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है। बनाने वाले की चतुराई महत्वपूर्ण है। ठीक उसी प्रकार काव्य रचना में आप एक ही विषय वस्तु बहुत सारे कवियों को दे दें तो ज़रूरी नहीं है कि वे सभी एक ही प्रकार की अथवा उत्कृष्ट काव्य रचना करने में सक्षम होंगे। परंतु इसमें इसमें क्या है, कवि की कल्पना शक्ति और विवेक शक्ति या प्रतिभा महत्वपूर्ण होती है। जैसे आप हरिवंश राय बच्चन जी का मधुशाला जब आप पढ़ते हैं तो मधुशाला किस पर आधारित है? तो मधुशाला जो उबैयात रुमय है ना, उमर खयाम की जो रुबाइयाँ हैं, रुबैयात उमर खयाम, तो इस पर इस पर आधारित है। तो बहुत सारे कवियों ने इस पर लिखा, मधुशाला की तरह बहुत सारी कृतियाँ लिखी गई उमर खयाम की रुबाइयों के ऊपर। लेकिन जो लोकप्रियता हरिवंश राय बच्चन जी को मिली वह क्या किसी अन्य कवि को मिली? तो नहीं मिली। तो वैसे ही है। अब कल्पना संबंधी विचार, तो यहाँ पर भी प्रतिभा और कल्पना की जब तुलना करते हैं जॉन ड्राइडन, तो प्रतिभा की तुलना में वे कल्पना को ज़्यादा महत्व देते हैं। जो यहाँ पर जॉन ड्राइडन ने प्रतिभा और कल्पना की जब तुलना की है तो उन्होंने कल्पना को प्रतिभा से ज़्यादा महत्व दिया है। इसको आपको ध्यान में रखना है। और कल्पना के संबंध में उनके क्या विचार हैं, अभी तक हम अनुकरण पर चर्चा कर रहे थे, अब हम कल्पना के संबंध में जॉन ड्राइडन के विचार देखते हैं। जॉन ड्राइडन ने कल्पना के लिए फैंसी शब्द का प्रयोग किया। फैंसी का अर्थ है ललित कल्पना। जॉन ड्राइडन ने कल्पना अर्थात इमेजिनेशन तथा ललित कल्पना फैंसी को एक ही माना है। वास्तव में कल्पना और ललित कल्पना दोनों अलग अलग चीजें हैं, लेकिन जॉन ड्राइडन ने कल्पना अर्थात इमेजिनेशन और ललित कल्पना अर्थात फैंसी को एक ही माना है।
पर कॉलरिज ने इन दोनों को अलग अलग माना है। कॉलरिज प्रतिभा जीनियस को प्रज्ञा अर्थात टैलेंट से ऊंचा मानते हैं। कॉलरिज का कहना है जो प्रतिभा है, जो जीनियस है, वह टैलेंट से ज़्यादा महत्वपूर्ण है। उसी प्रकार वे कल्पना को वे ललित कल्पना से श्रेष्ठ समझते हैं। जो जो कॉलरिज नाम के जो विद्वान हैं वे ललित वे कल्पना को ललित कल्पना से श्रेष्ठ मानते हैं, लेकिन ड्राइडन ने एक ही माना है। और कॉलरिज के अनुसार कल्पना का संबंध आत्मा से है, मन से है, जबकि ललित कल्पना का संबंध मस्तिष्क से है। मतलब जो आदमी अपना तर्क और बुद्धि का प्रयोग करता है तब ललित कल्पना का निर्माण होता है, लेकिन कल्पना का संबंध किससे? कवि की आत्मा और मन से है। और जॉन ड्राइडन का क्या कहना है? जॉन ड्राइडन दोनों को एक मानकर काव्य के लिए कल्पना को आवश्यक मानते हैं। उनका कहना है कि ललित कल्पना और कल्पना दो अलग अलग चीज़ें नहीं है, बल्कि एक ही चीज़ है, और काव्य के लिए कल्पना प्रतिभा से अधिक महत्वपूर्ण है। और जॉन ड्राइडन के अनुसार, ये बातें बार बार रिपीट हो रही, ध्यान में रखिएगा। जॉन ड्राइडन के अनुसार काव्य मानव प्रकृति का मानस चित्र है, मेंटल इमेज है, और वह चित्र यथार्थ होता है, रियलिस्टिक होता है और सप्राण होता है, मतलब लिविंग होता है, जीवंत होता है। अब कोई काव्य सप्राण या जीवंत तभी होगा जब कल्पना शक्ति का उपयोग किया जाएगा। कल्पना के द्वारा ही काव्य में आनंद और सौंदर्य की सृष्टि होती है। मतलब कोई कितना कवि कितना भी प्रतिभाशाली हो, कितना भी टैलेंटेड हो, लेकिन यदि वह अपनी कल्पना का प्रयोग नहीं करेगा तो उसका काव्य जीवंत नहीं होगा, यथार्थ नहीं होगा, सप्राण नहीं होगा, लिविंग नहीं होगा। मतलब कल्पना के माध्यम से ही काव्य में आनंद और सौंदर्य की सृष्टि होती है। अब अरस्तु के क्या कहना है? अरस्तु के अनुसार काव्य में कथानक ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। इन्होंने प्लाट को सर्वाधिक महत्व दिया है अरस्तु ने किसी भी काव्य में, जो प्लाट है अथवा विषय वस्तु है। किंतु जॉन ड्राइडन के अनुसार जब तक काव्य का कथानक कवि की कल्पना के रंगों से चित्रित नहीं होता तब तक वह तुच्छ होता है। तो जॉन ड्राइडन का यह कहना है कि विषय वस्तु अथवा कथा वस्तु अथवा प्लाट से कुछ नहीं होता जब तक वह अपने रंगों के माध्यम से, अपने रंगों की तुलिका के माध्यम से उसे रंगीन रूप नहीं प्रदान करता, उसे चित्रित नहीं कर देता, अपनी कल्पना के रंगों से रंग नहीं देता कथा वस्तु को, तब तक वह क्या होता है? तुच्छ होता है। और जॉन ड्राइडन के अनुसार कल्पना की प्रथम क्रिया द्वारा कवि उपयुक्त विचारों को पाता है, दूसरी क्रिया में वह पाए हुए विचारों को विषय के अनुकूल बनाता है और तीसरी क्रिया में वह इन विचारों को उपयुक्त सार्थक शब्दों में अभिव्यक्त करता है। तो आप समझ सकते हैं, सबसे पहले उपयुक्त विचारों का वह कलेक्शन करता है, पहले आइडियाज़ को कलेक्ट करता है, उसके बाद जो आइडियाज़ उसको मिले उसको अनुकूल बनाता है, उसमें काट छांट करता है, जो भी काट छांट करना है, सुधार करना है, और तीसरे में क्या करता है, उन सबको मिलाकर काव्य का सृजन करता है और सार्थक शब्दों में अभिव्यक्ति प्रदान करता है। तो इसे आप ठीक इस प्रकार से समझ सकते हैं, जैसे जब हम घरों में कोई सब्जी बनाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, मार्केट से सब्जी खरीदते हैं।
है ना, टमाटर, आलू और जीरा, धनिया जो भी है, हमको मिर्च मसाला है, हम सब खरीद कर लेते पहले खरीद लेते हैं, फिर ज़रूरत के हिसाब से हम उसको काट लेते हैं। जितनी सब्जी हमको बनानी है, जितना प्याज डालना है, मिर्च डालना है, जो भी डालना है, हम उसको इकट्ठा कर लेते हैं। और फाइनली हम क्या करते हैं, उसको सही तरीके से मिलाकर फ्राई कर लेते हैं, बना लेते हैं सब्जी। तो ठीक इसी प्रकार काव्य है। काव्य के पहले स्टेप में कवि क्या करता है, विचारों को, आइडियाज़ को एकत्रित करता है, फिर उन विचारों को क्या करता है, उसमें काट छांट करता है, अपने विषय के अनुकूल करता है। उसके बाद सार्थक शब्दों के माध्यम से इन विचारों को अभिव्यक्ति प्रदान करता है। यह तीसरा स्टेज स्टेज होता है। ठीक उसी प्रकार जिस तरह हम सब्जी बनाते हैं। तो उनके मत में काव्य या नाटक में कल्पना का काम क्या है, रमणीय चरित्रों, मनोवेगों, स्थायी भावों और विचारों को प्रस्तुत करना है। कल्पना के माध्यम से रमणीय चरित्रों को प्रस्तुत करता है, ह्यूमन फीलिंग्स एंड इमोशंस को एक्सप्रेस करता है, स्थायी भावों और विचारों को प्रस्तुत करता है। और इन सब का वर्णन कवि ऐसी स्पष्ट और आलंकारिक भाषा में करता है कि वह यथार्थ से भी अधिक सुंदर और जीवंत हो जाता है। तो यह तो हमारे इंग्रेडिएंट हो गए, लेकिन इन इंग्रेडिएंट में क्या क्या डालता है, वह मिर्च मसाला डालता है, है ना, चटपटा मसाला डाल देता है कल्पना के माध्यम से। और इसका वर्णन कैसे करता है, स्पष्ट और आलंकारिक भाषा में करता है, ताकि वह यथार्थ से भी अधिक सुंदर और जीवंत हो जाता है। जैसे कोई कवि किसी नायिका का वर्णन करता है तो कैसे वर्णन करता है, वास्तव में नायिका उतनी सुंदर नहीं होती, लेकिन कवि उसको ऐसा रूप प्रदान कर देता है कि हमको लगता है कि नायिका वास्तव में बहुत ही सुंदर है। इस प्रकार जॉन ड्राइडन ने कल्पना शक्ति के महत्व को समझा और उसकी आवश्यकता पर समुचित बल प्रदान किया। तो जॉन ड्राइडन ने कल्पना को सर्वाधिक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण भूमिका दी है और उसका बहुत ज़्यादा उन्होंने महत्व दिया है। कल्पना को प्रतिभा से भी ज़्यादा महत्व उन्होंने दिया है। तो यहाँ काव्य संबंधी विचार आ रहा है, काव्य संबंधी विचारधारा है वो यहाँ पर कंप्लीट होता है। है तो जॉन ड्राइडन के काव्य संबंधी विचार या काव्य से संबंध में जो भी प्रश्न आते हैं जॉन ड्राइडन से संबंधित, तो यह प्रश्न यहाँ पर पहला भाग है। अब दूसरा भाग है नाटक संबंधी अवधारणा। और जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत आता है तो ये वाला भाग भी आपको लिखना पड़ेगा। नाटक के संबंध में उनका क्या कहना है, जॉन ड्राइडन ने एशियन ड्रामेटिक पोएसी नामक ग्रंथ में नाटक साहित्य पर विचार प्रकट किया है। और इसी नाटक के संबंध में विचार करते हुए जो चार विद्वान विचार कर रहे हैं, काल्पनिक हैं सभी, तो नाटक पर विचार करते हुए उन्होंने काव्य संबंधी विचारधारा अथवा दृष्टिकोण प्रस्तुत किया है, जिसका हम ऊपर अध्ययन कर चुके हैं। अब उन्होंने नाटक के बारे में उन्होंने क्या चर्चा की, उनके डायलॉग्स क्या थे, ये देखते हैं। नाटक में जॉन ड्राइडन ने त्वरित बुद्धि, विट को विशेष महत्व दिया। यह त्वरित बुद्धि की बात राज दरबार के प्रभाव के कारण आई थी। त्वरित बुद्धि मतलब तत्काल बुद्धि लगाना, या कोई आपने को प्रश्न पूछे आपने तुरंत जवाब दे दिया, या कोई समस्या आ गई तुरंत आपने निर्णय ले लिया, तुरंत बुद्धि अपना लगा लिया। तो इन्होंने नाटक में किसको सबसे ज़्यादा महत्व दिया है, त्वरित बुद्धि, जिसे विट कहा जाता है।
और राज दरबार के कारण यह बात वहाँ पर आई। वे दुखांत नाटक नाटक जिसे कहते हैं ट्रेजेडी को सामाजिक बुराइयों के सुधार का सबल माध्यम मानते थे। व्यंग नाटक के संबंध में उनका विचार है कि किसी व्यक्ति के ऊपर प्रहार नहीं करना चाहिए, उसे समाज के लोगों की बुराइयों पर प्रहार करना चाहिए। तो उनका क्या कहना है, दुखांत नाटक के माध्यम से वे कहते हैं कि दुखांत नाटक के माध्यम से, ट्रेजेडी के माध्यम से लोगों में सुधार आता है, क्योंकि जो ट्रेजेडी का जो सब्जेक्ट होता है वह बहुत ही सबलाइम होता है, उदात्त होता है। लेकिन जो व्यंग नाटक है, जिसको हम सटायर कहते हैं, व्यंग नाटक के संबंध में उनका विचार है कि लोगों का, लोगों के ऊपर व्यंग नहीं कसना चाहिए, तंज नहीं कसना चाहिए लोगों के ऊपर, उनकी आलोचना नहीं करनी चाहिए, बल्कि समाज की जो बुराइयां हैं उन पर प्रभाव, उन पर प्रहार करना चाहिए। मतलब हमको क्या है, अपराधी से घृणा नहीं करनी चाहिए, बल्कि अपराध से घृणा करनी चाहिए। ठीक इसी प्रकार समाज में जो बुरे व्यक्ति हैं उनको हमको सुधारने का प्रयास प्रयास करना है। बुरे बुरे व्यक्तियों से हमको घृणा नहीं करनी चाहिए, बल्कि जो बुराइयां हैं उनको दूर करने का प्रयास करना चाहिए, बुराइयों से घृणा करनी चाहिए, बुराइयों पर प्रहार करना चाहिए। वीर नाटक अथवा हीरोइक ड्रामा के संबंध में उनका मत है, वीर नाटक मतलब उसमें हीरोइक कुछ ड्रामा वगैरह लिखे जाते थे, तो वीर नाटक हीरोइक ड्रामा के संबंध में उनका मत है कि उसमें उदात्त शैली, इसका स्टाइल कैसा होना चाहिए, सबलाइम होना चाहिए, सर्वश्रेष्ठ होना चाहिए, उदात्त होना चाहिए, और उसमें अलौकिक घटनाएं होनी चाहिए। मतलब अलौकिक घटनाएं मतलब जो इस लोक की नहीं है, जो कल्पना पर आधारित है, मतलब वीर नाटक में हम कल्पना का प्रयोग करके अलौकिक घटनाओं को चित्रित किया जाना चाहिए। नायक श्रेष्ठ चरित्र वाला होना चाहिए और नायिका पतिव्रता होनी चाहिए। नायिका पूरी तरह से अपने पति के लिए डेडिकेटेड होनी चाहिए, पतिव्रता होनी चाहिए, इलीगल अफेयर्स नहीं होना चाहिए। और उसकी कहानी युद्ध, सामरिक उत्साह, सामरिक उत्साह मतलब समर से संबंधित, युद्ध से संबंधित उत्साह होना चाहिए। उसकी कहानी युद्ध पर आधारित होनी चाहिए और प्रेम भावना से परिपूर्ण होना चाहिए। प्रेम भावना से परिपूर्ण मतलब अब युद्ध है तो खाली वीर नाटक, खाली युद्ध ही नहीं होना चाहिए, उसमें नायक नायिका के प्रणय संबंधों का भी उसमें उल्लेख होना चाहिए, नायिका के सौंदर्य का या फिर प्रकृति के सौंदर्य का भी चित्रण उसमें होना चाहिए। नाटक की संवाद योजना के संबंध में विचार व्यक्त करते हुए कहते हैं, नाटक की संवाद योजना को वे काव्यात्मक काव्यात्मक और अलंकारों से विभूषित देखना चाहते थे। नाटक की संवाद योजना कैसी होनी चाहिए? पद्यात्मक होनी चाहिए। जैसे आपने अंधा युग में पढ़ा है, हाँ, धर्मवीर भारती का जो अंधा युग है जिसको हम गीति नाट्य की शैली में रखते हैं, तो वह नाटक कैसा है, उसके जो डायलॉग्स हैं वो कैसे हैं, पद्यात्मक हैं, पद्य के रूप में है। उसका रेडियो संस्करण भी बनाया गया है जो आकाशवाणी के द्वारा समय समय पर प्रसारित किया जाता था, बहुत ही प्रसिद्ध था किसी समय में। तो बहुत ही उत्कृष्ट कृति है, अगर आप नहीं पढ़ेंगे धर्मवीर भारती का अंधा युग तो जरूर पढ़ें। तो उसकी जो भाषा है वह पद्यात्मक है। तो इनका भी यह मानना है जो नाटक की जो भाषा है वह पद्यात्मक होनी चाहिए, काव्यात्मक होनी चाहिए और उसमें अलंकारों का भी प्रयोग होना चाहिए, अलंकारों से सजी हुई भाषा होनी चाहिए।
भाषा के संदर्भ में उनका मत है कि नाटक में गद्य की जगह पद्य का प्रयोग करना श्रेयस्कर है, क्योंकि पद्य प्रयोग से हर्ष उल्लास के उद्रेक में सहायता मिलती है। क्योंकि गद्य के बजाय जब हम पद्यात्मक भाषा का प्रयोग करते हैं तो जो पाठक है अथवा श्रोता है उसके मन में हर्ष, उल्लास, उमंग को बढ़ावा मिलता है, उसके मन में हर्ष और उमंग जन्म लेता है, उसमें उसको बढ़ावा मिलता है। इसलिए गद्य के बजाय हमको पद्यात्मक भाषा का प्रयोग करना चाहिए नाटक में केवल। पद्य में भी वे अतुकांत की अपेक्षा तुकांत को महत्व देते हैं, क्योंकि तुकांत रचना पद्य को अलंकृत करती है और स्मरण शक्ति को सहायता देती है। तो आपने ध्यान दिया होगा जो पद्यात्मक रचना है, जो तुकांत है, जो तुक, तुकांत मतलब तुक पर समाप्ति होती है, है ना। जैसे हमारे गज़ल वगैरह हम जब पढ़ते हैं जिसमें एक तुक होता है, लय होता है। जैसे आप जैसे गज़ल की कुछ पंक्तियाँ हैं, जैसे कभी तो आसमां से चांद उतरे जाम हो जाए, तुम्हारे नाम की एक खूबसूरत शाम हो जाए। तो ये जो जाए जाए में जो ख़त्म हो रही है, जो तुक है, तो ऐसी चीज़ें याद करने में भी आसानी रहती हैं। तो इसलिए तुकांत रचना क्या है, पद्य को अलंकृत करती है और स्मरण शक्ति हम बहुत आसानी से इसको याद रख सकते हैं। तो भाषा क्या होनी चाहिए, तुकांत होनी चाहिए, पद्यात्मक होनी चाहिए नाटक की भाषा। जॉन ड्राइडन ने तुकांत कविता की प्रशंसा करते हुए लिखा है, अतुकांत कविता की तुलना में तुकांत कविता के लाभ इतने हैं कि उनका उल्लेख करना मतलब समय नष्ट करना भर है। मतलब तुकांत कविता सर्वश्रेष्ठ कविता है, बहुत ही आसानी से याद हो जाती है और लोगों के मन में आशा, उमंग और उल्लास का संचार करती है, उसके उद्रेक में सहायता देती है। इसलिए हम तुकांत और अतुकांत की यदि हम चर्चा करते हैं या तुलना करते हैं तो बेकार की बात है। जॉन ड्राइडन ने नाटक के संबंध में संकलन त्रय को भी अधिक महत्व दिया है। संकलन त्रय मतलब थ्री यूनिटीज, तीन चीज़ों की यूनिटी होनी चाहिए, तीन चीज़ों की हार्मनी होनी चाहिए, सामंजस्य होना चाहिए। कौन कौन सा? काल या समय की अन्विति, देशगत अन्विति और कार्य की अन्विति। तो काल या समय की अन्विति किसे कहते हैं? जिसे हम कहते हैं अंग्रेजी में द यूनिटी ऑफ टाइम। में जॉन ड्राइडन नाटक के लिए 24 घंटे की अवधि निर्धारित करते हैं और इसके लिए यह भी आवश्यक है कि नाटक के सब अंक बराबर हों, कोई अंक बहुत बड़ा ना हो और कोई अंक बहुत छोटा भी ना हो। मतलब कोई भी नाटक 24 घंटे से अधिक अवधि के लिए खेले खेला जाने वाला नाटक ना लिखा जाए और नाटक में जितने भी अंक हों उन अंकों की जो समयावधि है वह भी बराबर होनी चाहिए। नाटक का जो मैक्सिमम लेंथ है 24 घंटा होना चाहिए और उसमें अंकों का विभाजन इस प्रकार होना चाहिए नाटक के अंकों का कि सभी अंक लगभग बराबर समय लें और कोई भी बहुत बड़ा ना हो, कोई भी बहुत छोटा ना हो। इसको हम बोलते हैं।
द यूनिटी ऑफ टाइम, काल या समय की अनुमति, अन्विति। उसके बाद देशगत अन्विति किसे कहा जाता है? The unity of place. The unity of place के विषय में उनका मत है कि चूंकि नाटक में रंगमंच एक ही होता है, बार बार अलग अलग जगह जाकर आप तो नाटक नहीं खेलेंगे, रंगमंच हमारे पास एक ही होता है, अतः नाटक में अनेक दृश्य नहीं होने चाहिए। अब आपने अलग अलग प्रकार के बहुत सारे दृश्य वहां पर लाके रख दिए, एक जंगल का है, एक पहाड़ का है, एक नदी का है, एक घर का है, एक ऑफिस का है, एक बाजार का है। तो इस प्रकार डिफरेंट टाइप के बहुत सारे दृश्य नहीं होने चाहिए। रंगमंच पर अभिनेता इस प्रकार आए जाएं कि नाटक की गति निर्बाध रूप से चलती रहे और मंच कभी खाली ना रहे। मतलब ऐसा ना हो कि बीच में पूरे जितने भी कैरेक्टर हैं, जितने भी चरित्र हैं और पात्र हैं, पूरी तरह से गायब हो गए, अब बिल्कुल सन्नाटा छा गया, बिल्कुल सिर्फ दर्शक हैं और बिल्कुल रंगमंच है और रंगमंच पर कोई ना हो, स्टेज पर कोई ना हो, ऐसी परिस्थितियां पैदा नहीं, पैदा नहीं होनी चाहिए। तीसरा है कार्य की अनुमति, द यूनिटी ऑफ एक्शन। तो उसमें तो एक्शन होता है, जो विभिन्न प्रकार के पात्र अथवा चरित्र अथवा कैरेक्टर्स आते हैं, अपना अपना एक्शन करके चले जाते हैं, तो एक ऐसा होना चाहिए। द यूनिटी ऑफ एक्शन अथवा कार्य की अनुमति के संबंध में जॉन ड्राइडन का मत है कि नाटक सर्वाधिक महत्वपूर्ण रचना है, इसलिए नाटक का आरंभ, मध्य और अंत अर्थात उसका संपूर्ण कलेवर इस प्रकार गठित हो कि दर्शक को समझने में कठिनाई ना हो। मतलब शुरुआत में उसको पता चल रहा है कि यह शुरुआत है, आदि है, इंट्रोडक्शन है, इसके बाद मध्य होना चाहिए और मध्य ऐसा होना चाहिए जो आदि से भी जुड़ा हो, अंत से भी जुड़ा हो। मतलब तीनों में यूनिटी ऐसी होनी चाहिए कि हमारे मन में निरंतर जिज्ञासा बन, बनी रहे और उसका संपूर्ण कलेवर, पूरा बॉडी ऐसा होना चाहिए कि दर्शक उसको समझ भी सके, क्योंकि जब समझेगा तभी तो आनंद उठाएगा। नाट्य प्रयोजन की उपलब्धि में प्रत्येक घटना का योग होना चाहिए। इस प्रकार जॉन ड्राइडन संकलन त्रय का समर्थन तो करते हैं, किंतु अंधा अनुकरण का विरोध करते हैं। तो उनका कहना है कि नाटक की जो प्रत्येक घटना है एक दूसरे से जुड़ी होनी चाहिए और इस प्रकार जुड़ी होनी चाहिए कि जिससे नाटक सफल हो, क्योंकि नाटक की सफलता ही नाटक का प्रयोजन है। और नाटक का प्रयोजन क्या है? लोगों को आनंद प्रदान करना, उन्हें शिक्षा प्रदान करना। लेकिन संकलन त्रय का वो समर्थन तो करते हैं, थ्री यूनिटीज का संकलन त्रय का वे समर्थन जरूर करते हैं, लेकिन फिर भी उनका कहना है कि अंधा अनुकरण नहीं किया जाना चाहिए। किसी दूसरे नाटक का, किसी दूसरे साहित्यकार का पूरी तरह से अंधा अनुकरण, मतलब आंख बंद करके अनुकरण नहीं किया जाना चाहिए। अब यहाँ पर उन्हें प्रहसन और हास्य रचना के बारे में बताया। तो प्रहसन यहाँ पर कॉमेडी और सटायर कर सकते हैं आप। प्रहसन और हास्य रचना, जॉन ड्राइडन के अनुसार प्रहसन और हास्य रचना दोनों में अंतर है। क्या अंतर है? हास्य रचना में।
पात्र निम्न श्रेणी के होते हैं, उनके चरित्र और कृत्य स्वाभाविक होते हैं। इसके विपरीत प्रहसन में, प्रहसन में अस्वाभाविक घटनाएं होती हैं। हास्य रचना कॉमन टाइप का होता है, आम जनता होती है उसके जो कैरेक्टर होते हैं निम्न श्रेणी के होते हैं, बहुत ही नेचुरल टाइप की वहाँ पर एक्टिंग होती है। लेकिन जो प्रहसन होता है उसमें अस्वाभाविक घटनाएं होती हैं जिसे हम स्वाभाविक और नेचुरल नहीं मानते हैं। हास्य रचना हमारे सामने मानव स्वभाव की त्रुटियां लाती हैं। प्रहसन हमारा केवल मनोरंजन करता है। मतलब जो हास्य रचना है उसके माध्यम से क्या पता चलता है कि लोगों में मानव स्वभाव में क्या क्या त्रुटियां हैं, क्या क्या कमी है, और प्रहसन से केवल हमारा मनोरंजन होता है, एंटरटेनमेंट होता है। ये उनका मत है जॉन ड्राइडन का। हास्य रचना से उत्पन्न हंसी में संतुष्टि होती है, जबकि प्रहसन से उत्पन्न हंसी में घृणा अधिक होती है। तो हास्य रचना क्या है? कॉमेडी टाइप की बात है। आप हास्य रचना कॉमेडी आपने देखा, आप खुश हो गए और भूल गए, सेटिस्फेक्शन। लेकिन सटायर में क्या होता है, लोगों के ऊपर, बुराइयों के ऊपर प्रहार किया जाता है, तो इससे मन में घृणा अधिक होती है। अपराधी को जैसे दंड देना, इसी प्रकार कोई अपराधी के प्रति घृणा करना। इसी प्रकार वे हास्य रचना के लिए काव्य न्याय, काव्य न्याय को बोला बोला जाता है पोएटिक जस्टिस। पोएटिक जस्टिस का मतलब क्या है? अच्छे को अच्छा परिणाम और बुरे को बुरा परिणाम मिलने वाला जो सिद्धांत होता है। मतलब जो व्यक्ति जीवन में अच्छा होता है उसको उसका जीवन भी अच्छा होता है, अंत में सब कुछ अच्छा होता है, और जो व्यक्ति बुरा होता है अंत में उसको दंड मिलता है। इसे बोला जाता है काव्य न्याय अथवा पोएटिक जस्टिस। वे इसको आवश्यक नहीं मानते, जबकि दुखांत या करुण रचना के लिए काव्य न्याय को आवश्यक मानते हैं। ट्रेजेडी के लिए वे इसको जरूरी मानते हैं। ट्रेजेडी के लिए उनका कहना है कि पोएटिक जस्टिस जरूरी है, मतलब दुष्ट व्यक्ति को दंड मिलना चाहिए, जो अच्छा व्यक्ति है उसका जीवन अंत में सुखी होना चाहिए। जैसे कि हम हिंदी मूवीज में देखते हैं, कई हिंदी मूवीज में। और वे लेकिन हास्य रचना के लिए वह पोएटिक जस्टिस पर, काव्य न्याय पर ज़्यादा जोर नहीं देते, उसे जरूरी नहीं मानते। कॉमेडी के लिए तो जरूरी नहीं मानते, लेकिन ट्रेजेडी के लिए वे इसे जरूरी मानते हैं। अब ये निष्कर्ष है, किसी भी परीक्षा में जब आप उत्तर लिखते हैं तो ऊपर आपने जिन बिंदुओं को लिखा है उसका सार और संक्षेप जो होता है उसको आपको निष्कर्ष में लिखना होता है। तो आज हम जो चैप्टर पढ़ रहे हैं वह है जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत। इसमें दो तीन प्रश्न शामिल हैं। एक तो जॉन ड्राइडन का आलोचना सिद्धांत जिसमें पूरी सभी बातों को लिखना है, और जॉन ड्राइडन का काव्य सिद्धांत में काव्य से संबंधित विचारधारा को लिखना है, और जॉन ड्राइडन के नाट्य संबंधी विचार में उनके नाटक के संबंध में जो विचार हैं उनको लिखना है। और यदि ऐसा क्वेश्चन आता है जॉन ड्राइडन का आलोचनात्मक सिद्धांत क्या है, आलोचना सिद्धांत क्या है, तब आप इसको कंप्लीटली लिखना है। तो इनडायरेक्टली इसमें तीन प्रकार के प्रश्न शामिल हैं। तो आइए हम देखते हैं निष्कर्ष।
जॉन ड्राइडन अंग्रेजी के पहले आलोचक हैं जिन्होंने अंग्रेजी काव्य और साहित्य की महत्ता प्रतिपादित की। तो उस समय, जिस समय इनका प्रादुर्भाव होता है एक आलोचक के रूप में, उस समय अंग्रेजों के मन में हीनता की ग्रंथि विद्यमान थी, क्योंकि उस समय जो फ्रांस का जो साहित्य है, फ्रांस का लिटरेचर लिटरेचर है, उसे सर्वश्रेष्ठ माना जाता था और जो अंग्रेजी के साहित्यकार हैं अथवा आलोचक हैं उनके मन में कुंठा और हीनता की ग्रंथि विद्यमान थी। तो ये पहले आलोचक हैं जिन्होंने अंग्रेजी काव्य और साहित्य की महत्ता प्रतिपादित की और उसके महत्व को लोगों के सामने में लाया। ऐसे समर्थ और प्रतिभाशाली आलोचक थे। उन्होंने फ्रांसीसी तथा ग्रीक साहित्य की त्रुटियां बताकर उनको उनके सही परिप्रेक्ष्य में देखकर अंग्रेजी साहित्य की महत्ता अंग्रेजी जनता के सामने में रखी। जैसे जिस प्रकार भारत गुलाम था तो उस समय लोगों के मन में यह मानसिकता भर दी गई थी भारतीयों में कि तुम्हारा साहित्य तुच्छ है, तुम्हारे संस्कार, तुम्हारी संस्कृति, तुम्हारे शास्त्र सब कुछ तुच्छ हैं और जो अंग्रेज हैं उनका जो साहित्य है, उनकी संस्कृति है, वह हमसे बेहतर है। तो उनके मन में यह कुंठा विद्यमान थी जब भारत परतंत्र था। ठीक इसी प्रकार की कुंठा विद्यमान थी। उस समय फ्रांसीसी साहित्य और ग्रीक साहित्य और ग्रीक आलोचना को बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त था इंग्लैंड में। लेकिन उन्होंने उनकी त्रुटियां गिनाकर, उनकी त्रुटियां बता बताकर उन्होंने अंग्रेजी साहित्य के महत्व को आम जनता के सामने लाया और अंग्रेजी साहित्य की महत्ता प्रतिपादित की। इसीलिए उन्हें कहा जाता है father father of modern English literary criticism and father of modern English prose. उनकी आलोचना पाठक तथा लेखक के बीच सेतु का काम करती है। वास्तव में आलोचक क्या कौन होता है? आलोचक होता है पाठक और लेखक के बीच में एक सेतु का काम करता है, एक ब्रिज का काम करता है। क्योंकि आलोचक बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है, बहुत ज़्यादा विद्वान होता है, तो वह जब किसी कृति की आलोचना करता है तो न केवल वह उसकी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ गिनाता है, न उसका बताता है कि इसमें कौन सी अच्छी बातें हैं, कौन सी कमी रह गई, बल्कि वह उनकी व्याख्या भी करता है। तो जो आम पाठक जो उससे कम पढ़ा लिखा होता है, वह जो लेखक के मनोभावों को, लेखक के विचारों को सही परिप्रेक्ष्य में समझ पाता है। तो आलोचक का मुख्य दायित्व तो क्या है कि वह लेखक और पाठक के बीच में एक सेतु का काम करे। तो इनकी आलोचना यही कार्य करती है। तुलनात्मक और ऐतिहासिक आलोचना के क्षेत्र में भी उनका कृतित्व स्तुत्य है। उन्होंने विश्लेषणात्मक समीक्षा की नींव डाली। उन्होंने जो तुलनात्मक समीक्षा के क्षेत्र में कार्य किया, जो ऐतिहासिक आलोचना के क्षेत्र में कार्य किया, और इसके साथ साथ उन्होंने विश्लेषणात्मक समीक्षा, एनालिटिकल क्रिटिसिज्म की नींव डाली। पहली बार उन्होंने उन प्रभावों का निरूपण किया जिनसे साहित्यिक व्यक्तित्व बनता है। जब कोई साहित्यकार साहित्य का सृजन करता है तब उसके व्यक्तित्व पर न केवल देश, काल, परिस्थितियों और वातावरण का प्रभाव पड़ता है, बल्कि किसका प्रभाव पड़ता है?
उस पर जो पुराने जो साहित्यकार हुए हैं उनका भी प्रभाव दृष्टिगोचर होता है किसी साहित्यकार के व्यक्तित्व में। इसके इन्होंने लिखा है फेबल्स के प्राकथन, प्राकथन में, इंट्रोडक्शन में उन्होंने लिखा है मिल्टन स्पेंसर का सच्चा काव्यमय पुत्र था। मतलब मिल्टन जो कवि हुए हैं जिन्होंने पैराडाइज लास्ट लिखी है, जो जन्मांध थे ऐसा माना जाता है, तो उन पर किसका ज़्यादा प्रभाव है? स्पेंसर का। तो स्पेंसर के काव्यमय पुत्र उन्होंने माना है, क्योंकि हम कवियों की भी जाति परि, परिवार और वंश परंपरा वैसी ही होती है जैसे लोगों की। जैसे वाल्मीकि जी ने रामा रामायण की रचना की संस्कृत में, उसी परंपरा में तुलसीदास जी ने रामचरितमानस की रचना की और कंब नारायण रामायण की रचना हुई, तमिल में कंब रामायण की रचना हुई। तो इस प्रकार ये सभी उसी परंपरा के कवि हैं। तो जिस प्रकार लोगों के परिवार होते हैं, वंश परंपरा होती है, जाति होती है, वैसे ही कवियों की भी परंपरा होती है। जैसे मैथिली शरण गुप्त जी ने साकेत की रचना की, कंब रामायण आपने पढ़ा होगा, और बांग्ला में कृतिवास रामायण है। तो संस्कृत में क्या है? वाल्मीकि रामायण है, फिर कंब रामायण है, और फिर कृतिवास रामायण है, रामचरितमानस है, साकेत है, और इस प्रकार बहुत सारी रचनाएं भगवान राम के ऊपर लिखी गई हैं महा का। तो इसी प्रकार यह सभी कवि एक ही परंपरा को, राम काव्यधारा को बिलोंग करते हैं, आप कह सकते हैं। तो ऐसी परंपरा होती है। स्पष्ट है स्पष्ट है कि इन पंक्तियों में वे एक कवि के दूसरे कवि पर प्रभाव की चर्चा कर रहे हैं जो उससे पूर्व किसी आलोचक ने नहीं की थी। तो उन्होंने इस पर चर्चा की कि एक कवि का दूसरे कवि पर क्या प्रभाव पड़ता है, उस समय ऐसी किसी आलोचक ने नहीं की थी। उन्होंने अपने पूर्ववर्ती साहित्य शास्त्रियों अरस्तु, हॉरेस, बॉयलो की बातें अंधे होकर स्वीकार नहीं की। इन विद्वानों का उन्होंने अंधानुकरण नहीं किया, क्योंकि वे जानते थे कि प्रत्येक युग, देश और जाति का साहित्य इसलिए भिन्न होता है कि भिन्न भिन्न लोगों और जातियों की रुचि भिन्न भिन्न होती है तथा समय के साथ रुचि, स्वभाव तथा शिल्प बदलते रहते हैं। इस प्रकार जो पुराने विद्वान हुए हैं दूसरे देशों के या खुद के देशों के, उनकी बातों को उन्होंने अंधानुकरण होकर स्वीकार नहीं किया, अंधानुकरण करते हुए स्वीकार नहीं किया, क्योंकि उनका मानना है कि प्रत्येक समय का युग, परिवेश और वातावरण भिन्न होता है, लोगों की रुचियां भिन्न भिन्न होती हैं, उनका स्वभाव भिन्न भिन्न होता है। और जैसे जैसे हमारे नए नए चीज़ों का आविष्कार हो रहा है, नई नई बातें सामने आ रही हैं शोध के माध्यम से अथवा विज्ञान के माध्यम से, तो हमारी विचारधारा भी उसी प्रकार से परिवर्तित होती जा रही है। तो लोगों का लिखने का जो स्टाइल है, जो स्वभाव है, जो रुचि है, वह निरंतर परिवर्तनशील है। तो साहित्य का उद्देश्य आनंद अधिक है। अंत में वे कहते हैं कि साहित्य का उद्देश्य आनंद अधिक है, शिक्षा कम। यह बताकर उन्होंने कलापूर्ण तथा नैतिक काव्य का अंतर बताया है। मतलब काव्य का मुख्य उद्देश्य क्या है? काव्य का मुख्य उद्देश्य आनंद प्रदान करना, और आनंद प्रदान करना प्रमुख प्रमुख उद्देश्य है। इसके साथ साथ उन्हें शिक्षा प्राप्त होती है, यह गौण उद्देश्य है। इस प्रकार उन्होंने कलापूर्ण काव्य और नैतिक काव्य के बीच में अंतर बताया है। उन्होंने साहित्य में सौंदर्य तत्व की महत्ता पर बल दिया तथा साहित्य को अनुकरण न मानकर पुनः सृजन कहा और इस प्रकार काव्य में कल्पना तत्व का महत्व स्वीकार किया।
तो उन्होंने काव्य में सौंदर्य तत्व पर अधिक महत्व दिया। और सौंदर्य का निर्माण कैसे होगा काव्य में? कल्पना के माध्यम से होता है, न कि प्रतिभा के माध्यम से। ठीक है, तो कल्पना के उन्होंने ज़्यादा महत्व प्रदान किया और उन्होंने किसी भी काव्य को अथवा साहित्य को केवल अनुकरण नहीं माना है, केवल इमिटेशन नहीं माना है, बल्कि इसे पुनः सृजन माना है, रिक्रिएशन माना है, पुनः सृजन, पुनर्निर्माण, पुनः प्रस्तुतिकरण माना है। और इस प्रकार उन्होंने कल्पना तत्व को अधिक महत्व प्रदान किया है। नियम पालन से अधिक प्रतिभा को आवश्यक बताकर भी उन्होंने सही निर्देशन किया। मतलब किसी काव्य का सृजन केवल नियमों के आधार पर नहीं किया जा सकता, बल्कि इसमें कवि का प्रति, कवि की जो प्रतिभा होती है वो अधिक महत्वपूर्ण होती है। यद्यपि कुछ विद्वानों ने उनके महत्व को घटाने की चेष्टा की। अभी आलोचक हैं, इनके महत्व को कम करने के लिए अन्य आलोचकों ने भी इनकी आलोचना की है, लेकिन भले ही यह सत्य है कि उन्होंने नए सिद्धांतों की प्रतिष्ठा से अधिक प्राचीन सिद्धांतों में संशोधन किया है। वास्तव में उन्होंने बहुत सारे नए सृजन, नए सिद्धांत नहीं दिए, बल्कि जो प्राचीन सिद्धांत थे, जो पहले से चले हुए, चली हुई जो नियमावली थी, जो प्राचीन जो सिद्धांत थे, उस पर उन्होंने ज़्यादा संशोधन किया है। उनके सिद्धांत तत्वतः नव्य शास्त्रीय हैं, फिर भी स्वतंत्र आलोचक दृष्टि तथा साहसपूर्ण निष्कर्षों के कारण उनका योगदान अविस्मरणीय है। तो भले इनके जो आइडियोलॉजी है, जो विचारधारा है, वह नव्य शास्त्रीय है, नियो क्लासिसिज्म। एक होता है क्लासिसिज्म जिसे हम कहते हैं अभिजात्यवाद अथवा शास्त्रवाद, और उसके बाद आता है नियो क्लासिसिज्म, नव्य शास्त्रवाद, इससे ज़्यादा प्रभावित हैं, लेकिन फिर भी एक स्वतंत्र आलोचक के रूप में इनका जो महत्व है वह सबसे अधिक है। इसीलिए इन्हें क्या कहा जाता है, जो हिंदी अंग्रेजी आलोचना का जनक कहा जाता है, father of the English literary criticism, विशेष रूप से मॉडर्न जो लिटरेरी क्रिटिसिज्म है, और फादर ऑफ मॉडर्न प्रोज भी कहा जाता है, मतलब आधुनिक गद्य का जनक कहा जाता है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण आलोचक हैं। तो निश्चित रूप से आप इनकी पूरी विचारधारा को अच्छे से समझ गए होंगे। यदि मेरा आज का यह लेक्चर आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं। साथ ही यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।